IIT-JEE mains और jee advanced mathematics की आपको तैयारी करवाई जा रही है बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम 100% free of cost quality online education देते हैं किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स डाउनलोड कर सकते हैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करके। हम बात कर रहे हैं कैलकुलस की, कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री हम खत्म कर चुके हैं और इसके बाद हम वेक्टर्स इन थ्री डी, अलजेब्रा और ट्रिग्नोमेट्री कवर करेंगे। कैलकुलस में फर्स्ट चैप्टर आपका relations & Functions चल रहा है और हम स्पेसिफिकली trigonometric functions की बात कर रहे हैं। हमने कंसेप्ट को कवर किया है और अब हम इसके एग्जाम्पल्स करके आपको एक अच्छी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करवाएंगे इस कंसेप्ट की। इसके बाद बेशक हम इसके असाइनमेंट क्वेश्चंस आपकी प्रैक्टिस के लिए देंगे। आखिर में सारे कंसेप्ट्स हो जाने के बाद हर कैटेगरी के क्वेश्चन करेंगे प्रैक्टिस क्वेश्चंस के तौर पर और फाइनली चैप्टर को कल्मिनेट करेंगे इस चैप्टर से पूछे गए सारे jee advanced के प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चन सॉल्व करके। देखिएगा ध्यान से, trigonometric functions को लेकर जो भी जितनी भी अभी तक हमने अंडरस्टैंडिंग बिल्ड की है उन पर बेस्ड ये सारे क्वेश्चंस हैं और एक एक करके देखते हैं कि चीज़ें कैसे बिल्ड होती हैं। बड़ा ही आसान, सिंपल, सॉर्टेड सा क्वेश्चन। ये बहुत कॉम्प्रहेंसिवली और डेडिकेटेडली आपको चीज़ें सिखाने की कोशिश की जा रही है क्योंकि ये बहुत ज़रूरी फाउंडेशन है जो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि ये महज बहुत ही सिंपल से क्वेश्चंस लग सकते हैं इनिशियल स्टेज पर, पर ये बहुत डीप रूटेड है हर चैप्टर के, हर कंसेप्ट के, हर क्वेश्चन में कहीं ना कहीं जो IIT JEE mains और jee advanced पूछता है। तो ये चैप्टर बहुत इंसाइटफुली हम पढ़ेंगे, बहुत डेप्थ में जाकर हम पढ़ेंगे और हर एक चीज़ को बहुत गहराई में जाकर एक्सप्लोर करेंगे क्योंकि ये वो बेसिस है जिस पर ये सारी आपकी चीज़ें बेस्ड हैं। शुरुआत करते हैं क्लास, गौर से सुनिएगा। इस क्वेश्चन में मेरा जो ओपिनियन है वो बड़ा सॉर्टेड सा निकल कर आता है कि सर ये जो लिखा हुआ है वन प्लस टू साइन एक्स, मुझे तो बस इसी से प्रॉब्लम है। मुझे बस ये चाहिए कि one plus two sine x कभी भी ज़ीरो ना हो, बाकी मेरी लाइफ सॉर्टेड है। क्यों सॉर्टेड है? क्योंकि और कोई बात है ही नहीं, यहाँ पर एक पॉलिनोमियल है जिसके डिनोमिनेटर को ज़ीरो लेना मैं अफोर्ड नहीं कर सकता, तो मैं one plus two sine x को ज़ीरो नहीं होने दूंगा। मतलब मैं क्या नहीं होने दूंगा, मैं साइन एक्स को टेक्निकली, मैं साइन एक्स को क्या नहीं लेने दूंगा, मैं साइन एक्स को कहूँगा कि आप कभी भी माइनस वन बाई टू मत होइए। अब आप मेरी ज़रा हेल्प करिए, साइन एक्स कब माइनस वन बाई टू होता है? सच कहूँ तो ये बात आपको तब बहुत अच्छे से समझ आ जाएगी जब आप क्या पढ़ चुके होंगे trigonometric functions as a chapter, जब हम हर एक बात को डिटेल में एक्सप्लोर कर चुके होंगे। तो थोड़ी सी मैं आपको you know idea देने की कोशिश करता हूँ कि चीज़ें कैसे होती हैं। खैर घबराइएगा मत। साइन एक्स जो ये माइनस वन बाई टू है, ये कितने डिग्री एंगल पर होता है, बस इस बारे में मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ। सोच के देखो स्टूडेंट्स, मुझे बस इतनी सी बात का जवाब दो। अगर मैं आपसे पूछूँ कि बताओ, <clears throat> मैं पूछूँ आपसे माइनस साइन थर्टी कितना होता है, तो आप क्या कहेंगे सर? हम कहेंगे माइनस वन बाई टू। क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? तो मैं कुछ ऐसा ही ढूंढना चाह रहा हूँ, लेकिन मैं एंगल अंदर ले जाना चाह रहा हूँ। तो अगर मैं इस एंगल को अंदर ले जाऊँ तो क्या मैं ले सकता हूँ इसे साइन ऑफ माइनस थर्टी, लेकिन यहाँ पर मैं एंगल को नेगेटिवली तो नहीं ले सकता, मुझे ये एंगल इस तरीके से तो रीड करते नहीं आता है। तो मैं क्या करूँगा, मैं इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करूँगा। क्या आप मेरी हेल्प कर सकते हैं बात फिगर आउट करने में कि साइन टू पाई माइनस थीटा कितना होता है? खैर उससे तो हम बहुत आगे निकल जाएंगे, तो पाई में से ही अगर सब्ट्रैक्ट करें तो पाई में से सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये पॉजिटिव रह जाएगा। तो क्या हम पाई में कुछ ऐड करें? नहीं, पाई में कुछ ऐड करने से तो बात बिगड़ जाएगी। तो साइन माइनस थर्टी कहाँ होता है, ज़रा इसको ग्राफ के थ्रू देख लेते हैं। मैं थोड़ा सा चीज़ों को लेकर आपको कंफ्यूज नहीं करना चाह रहा हूँ, इसलिए चीज़ें आसान रखना चाह रहा हूँ। जैसे ये रहा आपका, है ना। अब गौर से सोच के देखो स्टूडेंट्स, बड़ी ही साधारण सी सिंपल सी बात है। जैसे आपका यहाँ पर ये जो होती है वैल्यू, ये आपकी क्या होती है प्लस वन बाई टू, और ये कितने डिग्री पर होती है, थर्टी डिग्री पर। तो अगर आपसे कोई पूछता है माइनस, तो आई थिंक वो यहाँ पर सॉर्टेड सा एक एक्सप्रेशन दिखाई देगा। क्या आप मेरा पॉइंट समझ पा रहे हैं? पर मैं एक ऐसा एंगल ढूंढना चाह रहा हूँ जो मुझे यहाँ पर दिख जाए इसके you know zero से पाई के बीच के वैल्यूज़ के बीच में। तो शैलाई से बहुत गौर से सुनिएगा, जैसे यहाँ पर ये पाई है, जैसे यहाँ पर ये पाई है, और ये डिस्टेंस कितनी है, थर्टी डिग्री है, है ना। थर्टी डिग्री को हम अगर रेडियन में कन्वर्ट करें तो कितना होता है, पाई बाय सिक्स। तो ज़ीरो से अगर पाई यूनिट आगे गए तो शैलाई से पाई से भी, पाई से भी अगर मैं वही बात मैं कहना चाह रहा हूँ कि पाई से भी अगर मैं थर्टी डिग्री यानी पाई बाय सिक्स यूनिट्स आगे गया तो क्या माइनस वन बाई टू मिलेगा? बिल्कुल मिलेगा। मैं इस बात को ऐसे समझाने की आपको कोशिश करता हूँ। सर ये क्या कर रहे हो, कुछ समझ नहीं आ रहा है। मैं कह रहा हूँ ये बस मेरा एक तरीका है चीज़ों को सोचने का जो ग्रेजुअली आप भी डेवलप कर लेंगे जब आप ट्रिगो पढ़ लेंगे। इसके अलावा मैं एक और तरीके से चीज़ें समझाना चाहता हूँ, मैं उसको बस पाई बाय इसी के टर्म्स में सोचना चाह रहा था, पर गौर से सुनिएगा अब जो मैं आपको कहना चाह रहा हूँ, ध्यान से सुनना। ये क्वाड्रेंट की आपकी थ्योरी है जिसको लेकर एक अच्छा डिस्कशन हम ट्रिगो में करेंगे। अभी बस मैं आपको चीज़ें याद दिलाता हूँ कि अगर आप इसे ज़ीरो डिग्री एंगल माने, ये अगर पाई बाई टू है तो ये पाई हो जाना है और ये कितना हो जाना है, थ्री पाई बाई टू, और ऐसे साइक्लिकली आप you know घूमते रहते हैं। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? अब अगर मैं पूछूँ आपसे तो ये जो फर्स्ट क्वाड्रेंट रहता है यहाँ पर सारे ही आपके ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज पॉजिटिव रहते हैं। यहाँ पर आपका साइन और कॉसिक रेशियो पॉजिटिव होता है, यहाँ पर आपके टेन और कॉट पॉजिटिव होते हैं, और यहाँ पर कॉस और सेक पॉजिटिव होते हैं। सर ये क्या होते हैं पॉजिटिव नेगेटिव, हमें तो कुछ समझ नहीं आ रहा है। थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, आई रिपीट माई स्टेटमेंट. जब हम ट्रिगो पढ़ लेंगे तो आपको ये टेबल समझ आएगी और ये क्वाड्रेंट थ्योरी क्या होती है इसका भी सिग्निफिकेंस समझ आएगा। मैं एक्चुअली पहुंचना चाह रहा हूँ माइनस वन बाई टू तक, तो मेरा कहना है मैं साइन माइनस थर्टी को थोड़ा वर्कआउट करना चाह रहा हूँ। तो मैं कह रहा हूँ अगर मैं पाई में, गौर से सुनना, मैं अगर साइन माइनस थर्टी को कुछ ऐसा लिखना चाहूँ, गौर से सुनना, साइन माइनस थर्टी क्या है, क्या मैं उसे लिख सकता हूँ साइन ऑफ कितना, माइनस पाई बाई सिक्स, बिल्कुल लिख सकता हूँ। क्या मैं इसे लिख सकता हूँ साइन, गौर से सुनना, pi plus pi by six, ऐसा क्यों लिखा सर आपने, सुनिएगा ध्यान से। पहली बात तो पाई के जब आपके मल्टीपल्स आते हैं जैसे कि zero, pi, two pi, three pi, तो इन पर ये रेशियो चेंज नहीं होता है, मतलब साइन पाई प्लस समथिंग अगर आप करेंगे तो साइन रेशियो साइन ही रहेगा। दूसरी बात, अगर आपने पाई प्लस किया है तो पाई यहाँ पर है, पाई में कुछ ऐड किया तो आप इस क्वाड्रेंट में आ गए, इस क्वाड्रेंट में टेन और कॉट क्या होते हैं पॉजिटिव, तो साइन क्या हो जाएगा नेगेटिव। यानी मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि sine minus pi by six को मैं sine pi plus pi by six लिख सकता हूँ। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हैं? यानी कि मैं आपसे सिंपल सी बात ये कहना चाह रहा हूँ, इस क्वेश्चन में इतना सा बस एक इंपॉर्टेंट सा फैक्ट है कि साइन एक्स को मैं लिखूंगा कि साइन एक्स नहीं होगा माइनस वन बाई टू, जिसे मैं लिख रहा हूँ sine minus pi by six, जिसे और बेहतर लैंग्वेज में लिख रहा हूँ मैं six pi plus pi by six, जिसे हम लिखेंगे सेवन पाई बाई सिक्स। क्या आप सभी को पहले तो इतनी बात समझ आ रही है जो मैं कहना चाह रहा हूँ कि साइन एक्स जो है आपका वो कभी भी साइन सेवन बाई सिक्स के इक्वल नहीं हो सकता। आप याद करो हमने एक बेसिक सी एनालॉजी पढ़ी है कि साइन एक्स अगर साइन अल्फा के इक्वल हो तो हम एक्स को लेकर अपना क्या ओपिनियन रखते हैं। सर बहुत सॉर्टेड सा ओपिनियन रखते हैं। हम कहते हैं कि आपका जो एक्स है वो कभी भी आपके n pi plus minus one to the power n alpha, अब अल्फा इस बार कितना है सेवन पाई बाई सिक्स, इसके इक्वल नहीं होना चाहिए। क्या आप मेरी बात समझ पा रहे हो? क्योंकि इसके जब जब इक्वल होगा तो ये आपको minus one by two generate करके देखा और उस केस में आपका डिनोमिनेटर जीरो होगा। क्या एक बेसिक सा सिंपल सा क्वेश्चन समझ आया? I understand ये वाला पार्ट शायद थोड़ा सा ट्रिकी रहा हो, जिसको लेकर मैं आपको गारंटी देता हूँ कि जिस तरीके से मैं सोच रहा हूँ उससे भी बेहतर, आसान और सिंपल तरीके से आप सोच पाएंगे। प्रॉब्लम बस इतनी सी है कि चीज़ें अभी मुझे पता है, पर मैं सोच रहा था कि आपको कोई आसान तरीका बताऊँ, पर उस चक्कर में हम उल्टा इसे थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट कर गए। पर मैं बस आपसे इतना कहना चाहता हूँ कि आपके पास बहुत सारे तरीके होंगे इस एक्सप्रेशन को यहाँ से इस तक वर्कआउट करने के। मेरे पास भी हैं, पर अभी फ़िलहाल मैं सोचता हूँ सबसे आसान तरीका जो आपको बता पाऊँ, क्योंकि ये बेसिक्स अभी आपको सिखाया पढ़ाए नहीं गए हैं, पर उस चक्कर में चीज़ें थोड़ी सी मैस्ड अप सी हो जाती हैं। For that I apologise, but बात ध्यान से याद रखिएगा क्या कि आप भी ऐसे सोच पाएंगे, बस थोड़ा पेशेंस रखिए जब हम ट्रिगो पढ़ लेंगे, है ना, तो चीज़ें धीरे धीरे ओपन होंगी, धीरे धीरे you know हम चीज़ एक्सप्लोर करेंगे। पर I hope ये बेसिक सी बात तो समझ आई है। और जब sine x sine seven pi by six के इक्वल नहीं है तो हम ये बात क्यों कंक्लूड कर रहे हैं कि एक्स जो है वो n pi plus minus one to the power n time seven pi six के इक्वल क्यों नहीं है, ये बात आप समझ पा रहे हो। मतलब मैं एक्स की सारी रियल वैल्यूज़ लूंगा एक्सेप्ट फॉर these values, ये जो आपकी कुछ वैल्यूज़ हैं ये मैं नहीं ले सकता एक्स की। क्या ये बात डाइजेस्ट हो रही है? बस यही इसका डोमेन है, सारे real values except for these, है ना। मतलब अगर मुझे कहना होता कि आप उनसे पूछ रहे हो उसका डोमेन क्या है, तो डोमेन क्या कहूँगा मैं, सारी रियल वैल्यूज़ माइनस इस कैटेगरी की वैल्यू, मतलब x की वो सारी वैल्यूज़ जो किस तरह की हों, जो कि हों n pi plus minus one to the power n times seven pi by six, जहाँ पे ऑफकोर्स आपका n क्या है, जहाँ पर n आपका कोई भी इंटीजर है, इस कैटेगरी के सारे मैं पार्ट हटा दूंगा। तो आप आंसर में ये वाला ऑप्शन जो भी होगा आप मार्क करेंगे। मुश्किल तो नहीं है क्वेश्चन, I hope आसान है। यहाँ से अगर मैं आगे बढ़ूँ तो एक और क्वेश्चन की तरफ हम आते हैं और इस क्वेश्चन में चीज़ें वर्कआउट करते हैं। वो क्या कह रहा है, under root over cos x plus sine x. Sir ये तो कुछ अजीब सा लग रहा है, cos x plus sorry cos x cos of sine x है, I am really sorry. तो कॉस ऑफ साइन एक्स का मैं क्या करूं, मेरा कहना है थोड़ा सा पेशेंस रखिए। आप मुझे बताइए अंडर रूट के अंदर जो भी पार्ट हो उसको हमें क्या रखना है। सर अंडर रूट के अंदर जो भी पार्ट है उसे आप क्या करिए, उसे आप कभी भी उसे आप कभी भी नेगेटिव मत होने दीजिए, मतलब वो मेरे लिए greater than equal to zero चलेगा, बहुत अच्छे से चलेगा सर, कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। पर इसका मैं करूँ क्या, मुझे एक बात बताओ, छोटी सी बात बताओ, साइन एक्स कहाँ से कहाँ तक होता है? सर अगर मैं थोड़ी चीज़ें सोचना चाहूँ तो मैं इतना ज़रूर जानता हूँ जीवन में कि साइन एक्स जो होता है आपका हमेशा माइनस वन से प्लस वन तक होता है, बिल्कुल सही बात है। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि कॉस के अंदर जब साइन एक्स पास हो रहा है एक्स की सारी रियल वैल्यूज के लिए, let's say for a while, है ना, for all the real values of x, x की सारी रियल वैल्यूज के लिए साइन एक्स माइनस वन से वन के बीच होता है। तो कॉस एक्स कैसा फंक्शन है, आप याद करिए, अगर मैं कॉस एक्स की आपसे बात करूं तो कॉस एक्स थोड़ा सा ना डिपेंड करता है, मतलब कॉस एक्स और साइन एक्स ऐसा नहीं है कि कॉन्स्टेंटली इंक्रीजिंग या कॉन्स्टेंटली डिक्रीजिंग है, ये इंक्रीजिंग भी है और डिक्रीजिंग भी है। जैसे कॉस एक्स कभी इंक्रीज होता है कभी डिक्रीज होता है। जैसे अगर मैं आपसे पूछूं माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में कुछ ऐसा बिहेवियर दिखाता है। अब पाई हमारे लिए कितना होता है सर? पाई हमारे लिए होता है 3.14, आई होप आप जानते हैं। तो अगर 3.14 का मैं हाफ करूं तो ये वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली कितनी है? देखो मैं मान लेता हूँ 300 प्लस चौदह, 300 का आधा होता है 150, 14 का होता है 7, तो 157, यानी मैं इसे क्या लिख सकता हूँ अप्रॉक्सीमेटली 1.57, और इसे मैं अप्रॉक्सीमेटली क्या लिख सकता हूँ माइनस वन पॉइंट फाइव सेवन। ऐसा मैं क्यों लिख रहा हूँ? मैं ऐसा इसलिए लिख रहा हूँ क्योंकि इनके बीच में ही आपके क्या होंगे, इनके बीच में ही यहीं कहीं आपका वन होगा और यहीं कहीं आपका माइनस वन होगा, if you all agree with me, है ना। यानी कि मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि अगर मैं कॉस वन निकालूँ और अगर मैं कॉस माइनस वन निकालूँ, आप सुनिएगा ध्यान से, साइन एक्स की वैल्यू क्या है? साइन एक्स की वैल्यू आ रही है माइनस वन से वन, तो मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि साइन एक्स की जो वैल्यू है माइनस वन से वन, माइनस वन से वन के बीच की वैल्यूज अगर मैं कॉस में पास करूँ, ये किसका ग्राफ है? ये आपका कॉस एक्स का ग्राफ है। ये अगर आपका एक्स है तो ये आपका कॉस एक्स है। लेकिन अभी फिलहाल मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि अगर मैं कॉस में माइनस वन से वन के बीच की कोई वैल्यूज पास करूँ तो शैल आई से आपका जो कॉस एक्स होता है वो पॉजिटिव होता है। आई होप आप रियलाइज कर पा रहे हो। मेरा बस आपसे ये कहना है, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा, साइन एक्स आपका माइनस वन से वन के बीच है, तो कॉस के अंदर जो आप वैल्यूज पास कर रहे हो वो माइनस वन से वन के बीच आ रही हैं। आप सुन रहे हैं क्या? कॉस के अंदर जो वैल्यूज आ रही हैं वो माइनस वन से वन के बीच आ रही हैं, और जो माइनस वन से वन के बीच की including both minus one and one, अगर ये मैं वैल्यूज रखूं तो एक्सप्रेशन कैसा आ रहा है सर? ये एक्सप्रेशन हमेशा आपका पॉजिटिव आ रहा है, ये एक्सप्रेशन आपका हमेशा एक पॉजिटिव वैल्यू दे रहा है। क्या ये आप सुन, समझ और सीख पा रहे हैं? और अगर ये एक्सप्रेशन हमेशा आपको एक पॉजिटिव वैल्यू दे रहा है तो मैं क्या कहूँगा? तो मैं कहूँगा सर कहानी सुलझ गई ना। कहानी क्यों सुलझ गई? क्योंकि मेरा कंसर्न था कि कॉस ऑफ साइन एक्स हमेशा greater than equal to zero होना चाहिए। सर इक्वल टू जीरो छोड़ो, ये ग्रेटर देन जीरो ही होगा, क्योंकि चाहे आप कॉस ऑफ माइनस वन निकालें या कॉस ऑफ वन निकालें या माइनस वन और वन के बीच की कोई भी वैल्यू निकालें, आपका कॉस एक्स हमेशा पॉजिटिव होता है, है ना। तो cos of sine x, sine x की वैल्यूज माइनस वन से वन के बीच के लिए हमेशा पॉजिटिव होगा। तो मैं कहूँगा इसको कोई बॉदर नहीं कर रहा है, ये हमेशा एग्जिस्ट करता है एक्स की सारी रियल वैल्यूज़ के लिए। क्या ये बेसिक सा ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन समझ आया, जिसे मुझे ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, मैं सिंपली इसे देख कर ही आंसर कर सकता हूँ। क्या ये पॉइंट आप सभी को क्लियर है? आई होप सिंपल से क्वेश्चन है, जानबूझकर रखे गए हैं आपकी ये अंडरस्टैंडिंग चेक करने के लिए कि क्या आपको ग्राफ्स के बारे में पता है, क्या आपने चीज़ों को अच्छे से देखा है, क्या आपने चीज़ों को अच्छे से समझा है, और बेसिक से ऑब्जर्वेशन ये बेस्ड क्वेश्चन है। जैसे इस क्वेश्चन में क्या लिख रहा है वो, वो बोल रहा है find the range of this f of x. देखो क्वेश्चन वही है बट अब trigonometric functions के टर्म्स में एक्सप्रेस्ड है, तो लग क्वाड्रेटिक जैसा ही रहा है, पर इस बार क्या हो रहा है हमें नहीं पता। तो मैं कहूँगा सर दिमाग लगाते हैं, दिमाग तो लगा ही सकते हैं ना हम, तो दिमाग कैसे लगाएंगे सर? देखो क्या लिखा हुआ है पहले तो ये बताओ, साइन स्क्वायर एक्स माइनस है ना साइन एक्स प्लस वन।
क्या ये बात आपको समझ आ रही है? अब मैं क्या करूँगा सर, मुझे अगर यहाँ परफेक्ट स्क्वायर जैसा कुछ कन्वर्ट करना है, मुझे रेंज निकालनी है तो मैं रेंज निकाल सकता हूँ, लेकिन उसके पहले मुझे एक बात बताओ, मैं किस चीज़ को लेकर सॉर्टेड हूँ? मैं सर ये जानता हूँ कि साइन एक्स जो होता है वो माइनस वन से वन के बीच होता है। इस बारे में बात हम आखिर में करेंगे बाद में, पर पहले मेरी कोशिश रहेगी कि मैं इस एक्सप्रेशन को एक परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट कर लूँ। क्या हम ऐसा कर सकते हैं? मेरा कहना है सर बड़े आराम से कर सकते हो। देखो ये हो जा रहा है ए स्क्वायर, यहाँ पे माइनस टू ए बी अगर मैं बनाना चाहूँ तो मैं इसे क्या लिख सकता हूँ, साइन स्क्वायर एक्स लिखा हुआ है, है ना, minus two times sine x. अब आप अपनी मर्जी से तो टू नहीं मल्टीप्लाई कर सकते, तो आपको टू से डिवाइड भी करना पड़ेगा, और जब टू से डिवाइड किया तो मुझे बी बनता हुआ दिख रहा है, बी मर रहा है मतलब मुझे बी स्क्वायर भी चाहिए, बी स्क्वायर चाहिए मतलब वन बाई टू का स्क्वायर चाहिए, वन बाई टू का स्क्वायर मतलब वन बाई फोर चाहिए। वन बाई फोर अपनी मर्जी से तो आप ऐड कर नहीं सकते, तो आपको वन बाई फोर सब्ट्रैक्ट भी करना पड़ेगा। तो वन ऑलरेडी है और वन में से मैं वन बाई फोर सब्ट्रैक्ट कर ले रहा हूँ। क्या अब आप परफेक्ट स्क्वायर में कन्वर्ट करने की प्रक्रिया जानते हैं? आई होप ये बात आप आपको परेशान नहीं करती है। Sir A square plus B square minus two A B, तो ये बन जा रहा है आपका ए माइनस बी का होल स्क्वायर, तो that is sine x minus one by two का whole square. Do you all get that? Are you all with me so far? Now what? Sir, one minus one by four, that is clearly three by four. So this turns out to be कितना? थ्री बाई फोर। क्या इस बात में तो कोई कंफ्यूजन या परेशानी नहीं है? आई होप नहीं है। अब क्या, अब सर इस एक्सप्रेशन को लेके थोड़ा मैं मिनिमा और मैक्सिमा ढूंढना चाहूँ, मैं दो हिंट आपको देता हूँ और चाहता हूँ कि आप थोड़ा सोचकर मुझे बताएं कि चीज़ें कैसे होंगी। देखो sine x minus one by two से वन बाई टू के बीच में है और इस एक्सप्रेशन को हमने तोड़ मरोड़ कर कुछ ऐसा लिख लिया है। आप क्या कहते हो, क्या आइडिया होना चाहिए? सर सबसे सिंपल सी बात है, हम हमेशा से जानते हैं परफेक्ट स्क्वायर जो होता है वो कहाँ से कहाँ तक होता है। इस कहानी को लेकर ज़्यादा कन्फ्यूजन क्रिएट करने की ज़रूरत ही नहीं है। और अगर परफेक्ट स्क्वायर को लेकर आप चीज़ें जानते हो तो इसको लेकर आप चीज़ें ज़्यादा कंफ्यूज करो ही मत। अच्छा मैं एक हिंट देता हूँ, इससे यहाँ तक आओ। ठीक है सर, आप कह रहे हो इससे यहाँ तक आना है, तो ये क्या लिखा हुआ है? ये लिखा हुआ है साइन एक्स जो है आपका सर वो कहाँ से कहाँ तक है, वो आपका माइनस वन से वन तक है। अच्छा तो साइन एक्स है ये, मुझे बताओ sine x minus one by two कहाँ से कहाँ तक होगा? तो मैं तीनों तरफ वन बाई टू सब्ट्रैक्ट कर रहा हूँ, तो ये हो जाता है sine x minus one by two, one में से वन बाई टू सब्ट्रैक्ट किया तो वन बाई टू, और माइनस वन में माइनस वन बाई टू ऐड किया तो कितना हो जाता है माइनस थ्री बाई टू। कोई परेशानी तो नहीं है। मैं कहता हूँ दोनों तरफ या रादर तीनों तरफ स्क्वायर करो। अगर sine x minus one by two, sine x minus one by two आपका माइनस थ्री बाई टू से वन बाई टू तक है, तो आप मुझे बता सकते हो क्या कि sine x minus one by two का स्क्वायर कहाँ से कहाँ तक होगा? सर सोच के देखो, आप खुद दिमाग लगाओ, माइनस थ्री बाई टू से वन बाई टू के बीच की सारी वैल्यूज़ में कुछ नेगेटिव है, ज़ीरो है और कुछ पॉजिटिव वैल्यूज़ हैं। तो जब आप स्क्वायर करोगे तो सबसे छोटी वैल्यू अब मुझे क्या मिलेगी, ज़ीरो, और सबसे बड़ी वैल्यू क्या मिलेगी, जो मैग्नीट्यूड वाइज इन दोनों में बड़ी है, one by two three by two में बड़ा कौन है, थ्री बाई टू, तो उसका स्क्वायर है ना, तो थ्री बाई टू का स्क्वायर कितना हुआ, नाइन बाई फोर। क्या अब आप समझ पा रहे हो मैं आपको कहाँ ले जाना चाह रहा हूँ? आई होप आपको क्लिक हो रहा है कि इस क्वेश्चन को हमने कैसे क्रैक किया। अब फाइनली क्या सर, दोनों तरफ थ्री बाई फोर ऐड कर दो, आपका क्वेश्चन वाला एक्सप्रेशन बन जाएगा। अगर दोनों तरफ थ्री बाई फोर ऐड किया तो ये तो three by four as it is, ये क्या रहा, sine x minus one by two का होल स्क्वायर प्लस कितना, थ्री बाई फोर। और गौर से सुनिएगा भाई, nine by four plus three by four, denominator same, तो नाइन प्लस थ्री कितना, I think twelve, twelve by four कितना होता है, ट्वेल्व बाई फोर होता है थ्री होता है क्या, आई थिंक होता है। तो आपका ये जो एक्सप्रेशन है, जो एफ ऑफ एक्स है, वो थ्री बाई फोर से थ्री के बीच लाई करता है। तो इसकी जो रेंज होगी वो क्या होगी भाई, वो होगी आपकी थ्री बाई फोर से थ्री तक, और दोनों इंक्लूडेड हैं क्योंकि क्लोज्ड ब्रैकेट लगना तय है, क्योंकि उन दोनों पर इक्वल का साइन लगा है। क्या आप सोच पा रहे हो कैसे हम आइडिया, कैसे हम सेंस डेवलप करते हैं अगर हमें trigonometric functions की बेसिक अंडरस्टैंडिंग पता हो तो? क्या ये बातें याद रहेंगी? इन्हें देखकर अब आप घबराएंगे तो नहीं। रेंज और डोमेन पर बेस्ड क्वेश्चंस कैसे करने हैं, डोमेन को लेकर किसी को कोई कंफ्यूजन की डोमेन क्या होगी, मैं कहूँगा सब होगा, आप रख के देखो, आपको कौन परेशान कर रहा है, यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ भी कोई दिक्कत नहीं है। तो डोमेन तो सारे रियल नंबर्स होंगे, इसमें कोई बुराई नहीं है, है ना। विद दैट और क्लैरिटी लेते हैं ज़रा, इस क्वेश्चन को बताओ, क्या इस क्वेश्चन में कुछ भी ऐसा है जो आपको नहीं सिखाया गया, जहां नहीं पढ़ाया गया? सर अगर आपसे डोमेन पूछी होती तो आप क्या करते हैं? मैं कहता two cos x minus one zero मत होने देना, पर अभी सर डोमेन नहीं पूछी, आपसे रेंज पूछ रहे हैं। By the way in case domain पूछा होता, मैं बस आपसे डिस्कस करना चाह रहा हूँ, है ना। आई होप आप प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेंगे इस बात को लेकर। अगर two cos x minus one आपका डिनोमिनेटर में है, मैं चाह रहा हूँ कि आप बता दो मुझे डोमेन, ऐसे एक एक्स्ट्रा क्वेश्चन मैं ऐड कर रहा हूँ। तो two cos x minus one क्या नहीं होना चाहिए, कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए। मतलब कॉस एक्स क्या नहीं होना चाहिए सर, कॉस एक्स आपका टेक्निकली वन बाई टू नहीं होना चाहिए। अब cos x one by two कब होता है, मैं कह रहा हूँ ग्राफ को देख लो, ये आपको तो चीज़ें याद हैं। ग्राफ को देखने के पीछे भी एक कारण है, चीज़ें भले ही वैल्यूज़ आपको याद हों, पर ग्राफ को दिखाने के पीछे एक सिंपल सा कारण है। यहाँ कहीं मान लो लेट्स से रहेगा वन बाई टू, है ना, क्यों मैं कुछ तो भी लिख रहता हूँ, है ना, वन बाई टू यहाँ नहीं, मुझे यहाँ चाहिए, है ना। यहाँ कहीं जब वन बाई टू होगा तो ये कितना होगा आपका कॉस सिक्सटी, यानी कितना पाई बाई थ्री। क्या आप मेरी इस बात से सहमत हैं? तो सर साफ बात है, जब आपका ये सीधा सीधा वन बाई टू है ना, माइनस वन बाई टू भी नहीं है वो साइन वाले क्वेश्चन की तरह, तो मैं इसे क्या लिखूंगा, cos x is equal to what, cos sixty, जो कि कितना है पाई बाई थ्री। अब अगर कॉस एक्स कॉस अल्फा में रिलेशन एस्टैब्लिश करना है तो मैं एक्स जानता हूँ क्या होता है सर, वो होता है two n pi plus minus alpha. I hope याद आ रहा है आपको। तो यहाँ से मैं क्या कंक्लूड करूँगा कि एक्स क्या नहीं होगा, two n pi plus minus pi by three, जहाँ पे जो एन है, जो वो एन है वो क्या है, वो सारे इंटीजर्स को कैरी करता है। मतलब ये वैल्यूज़ नहीं लूँगा, ये बस डोमेन पर बेस्ड एक क्वेश्चन है जो मैंने दिमाग में आया तो मैंने आपसे डिस्कस किया। पर क्वेश्चन तो ये नहीं था सर, क्वेश्चन तो रेंज निकालने पर बेस्ड है। रेंज कैसे निकालेंगे सर? रेंज निकालने के लिए मेरा कहना है ज़रा कॉस एक्स से शुरुआत करते हैं। आपको याद है ना वो सारी बातें जो हमने अभी तक डिस्कस की है। तो अगर मैं कॉस एक्स से शुरुआत करता हूँ तो क्या सर, कॉस एक्स आपका जो होता है वो कहाँ से कहाँ तक होता है सर, वो आपका माइनस वन से वन तक होता है। अच्छी बात है, बहुत खुशी की बात है। क्या मैं दोनों तरफ टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो आप मुझे बताएंगे टू कॉस एक्स क्या होगा sir? Sir two cos x जो होगा वो माइनस टू से प्लस टू तक होगा। सर माइनस वन कर दे क्या तीनों तरफ, कर दो सर। तो two cos x minus one ये रहा, टू माइनस वन कितना हो जाएगा वन, और माइनस टू माइनस वन कितना हो जाएगा माइनस थ्री। कोई परेशानी तो नहीं है।
अब मुझे एक छोटी सी बात का जवाब देना और थोड़ा सोच समझ के देना। अगर आपको परेशानी हो तो मैं इसे थोड़ा सा आपके लिए ना ब्रेक कर रहा हूँ। इसे ब्रेक कैसे कर रहा हूँ सुनना। मैं इसे लिख रहा हूँ माइनस थ्री से कहाँ तक, माइनस थ्री से two cos x minus one जो है, है ना, वो कहाँ तक है, ज़ीरो तक। या फिर है ना, इसी बात को लिखने का एक और तरीका कि जो two cos x minus one है वो आपका ज़ीरो से, कौन भाई, two cos x minus one जो है वो आपका कहाँ से, ज़ीरो से कहाँ तक हो, वन तक हो। इस तरीके से चीज़ें आपके सामने हैं। क्या आप मेरी बात सुन रहे हैं? I repeat my statement, two cos x minus one जो है आपका वो माइनस थ्री से ज़ीरो तक है। एक पार्ट में ब्रेक किया और एक पार्ट में ये ब्रेक किया। क्यों किया? क्योंकि मुझे उसका रेसिप्रोकल लेना है। और जब रेसिप्रोकल लेना हो सर तो हम ये जानते हैं कि एक तरफ आप क्या करिए, एक तरफ आप दोनों ही वैल्यूज़ या तो नेगेटिव रखिए या दोनों ही वैल्यूज़ या तो पॉजिटिव रखिए, तो हम सोच पाते हैं, बिल्कुल वही हम करने वाले हैं। तो अगर इस तरफ रेसिप्रोकल लिया तो साइन चेंज हो जाएगा, है ना, ये हो जाएगा माइनस वन बाई थ्री और ये कितना हो जाएगा two cos x minus one. कुछ कहने की मुझे ज़रूरत नहीं है। या फिर यहाँ पे क्या मिलेगा सर, यहाँ पे ज़ीरो और ये ज़ीरो वाले पार्ट को तो भूल जाओ, वो माइनस इन्फिनिटी और इन्फिनिटी की तरफ लीड करेंगे आपको, है ना। यहाँ पे रेसिप्रोकल लिया तो कितना हो जाता है सर, ये हो जाता है वन अपॉन, मैंने कुछ तो गड़बड़ की है, गड़बड़ बेवकूफ़ी भरी गड़बड़ है आज बहुत हो रही है भाई। तो ये क्या हो जाएगा, ये होगा one upon two cos x minus one, है ना, ये भी तो डिनोमिनेटर में जाएगा, रेसिप्रोकल ले रहे हैं। यहाँ भी कितना हो जाएगा one upon two cos x minus one, और वन का रेसिप्रोकल तो वन ही होता है, लेकिन इस बार आपका साइन इन्वर्ट यानी चेंज हो जाएगा। क्या इससे आपको कुछ आइडिया लग रहा है? सर आइडिया तो लग रहा है। क्या आइडिया लग रहा है भाई? आइडिया ये लग रहा है सर कि देखो, या तो one upon two cos x minus one जो एफ एक्स है, या तो माइनस वन बाई थ्री से छोटा है, मतलब एफ ऑफ एक्स जो है सर उसको लेकर कहानी ये सुलझ रही है कि या तो वो माइनस इन्फिनिटी से माइनस वन बाई थ्री तक है और minus one by three included है, या फिर वो क्या है, वो हमेशा आपका वन से बड़ा है, वन से बड़ा है मतलब कहाँ तक हो सकता है, इन्फिनिटी तक। तो ये आपका आंसर होगा। अब सोच के देखो ना, इसमें हर वो बात जो हमने सोची अप्लाई की वो हमने कहीं ना कहीं सीखी है, और कहीं ना कहीं क्या जो बारीकी हमने शुरुआत में डिस्कस की थी रेसिप्रोकल को लेकर, स्क्वायर को लेकर, मॉड्यूलस को लेकर, ये सब उन्हीं बातों के तो छोटे छोटे निष्कर्ष हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगला क्वेश्चन क्या है हमारे सामने। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें अगर हम ध्यान से तो ये रहा। क्या बोल रहा है वो? वो कह रहा है find the values of x for which the following functions are identical. अब दो फंक्शंस आइडेंटिकल कब होते हैं? मेरा कहना है दो फंक्शंस आइडेंटिकल होने के लिए कहानी यह है कि सर उनकी डोमेन, उनकी रेंज और एक्स की वैल्यूज पर वो सेम वैल्यू जनरेट करे, ये हमारी रिक्वायरमेंट है, ठीक है। मैं सर डोमेन और रेंज तक आऊंगा पहले, पर क्या ये दोनों फंक्शन सेम है जरा देखें तो। देखो ten one plus tan square x क्या होता है sir? One plus tan square x जो होता है, one plus tan square x जो होता है मेरे ख्याल से जो होगा, आई होप आपको ये आइडेंटिटी पता है कि one plus tan square theta जो होता है वो सेक्स स्क्वायर थीटा होता है। क्या आप ये सब जानते हैं? तो सर गौर से देखो आप, सिंपल सी बात है, जी एक्स को मैं क्या लिखूंगा, मैं जी एक्स को लिखूंगा one upon under root over सेक स्क्वायर एक्स। अब अंडर रूट और स्क्वायर अगर कैंसिल होंगे तो मुझे क्या लिखना होगा, मुझे लिखना होगा mod of sec x. I hope ये परिभाषा आपको पता है। तो मैं क्या लिखूंगा, वन अपॉन सेक एक्स को क्या लिख लेंगे, कॉस एक्स, लेकिन ऑफकोर्स यहाँ क्या लगेगा, यहाँ लगेगा मॉड ऑफ कॉस एक्स। तो पहली बात तो यही कि यहाँ क्या लग रहा है सर, यहाँ लग रहा है मॉड। और यहाँ पर अगर मैं एफ ऑफ एक्स आपसे पूछूँ तो एफ ऑफ एक्स क्या लिखा हुआ है सर, एफ ऑफ एक्स लिखा हुआ है कॉस एक्स। आप मुझे दो बातें बताओ, अगर मैं आपसे पूछता एफ ऑफ एक्स का डोमेन तो आप क्या कहते हैं सर, एफ ऑफ एक्स का डोमेन क्या है, कॉस एक्स है, तो एक्स की मैं कोई भी वैल्यूज पास कर सकता हूँ, तो सारी रियल वैल्यूज। अब कोई शख्स कहेगा कि जी ऑफ एक्स की डेफिनेशन भी मॉड ऑफ कॉस एक्स है, तो एक्स की कोई भी वैल्यू पास कर सकते हैं, पर प्रॉब्लम यही है, आपने गौर से देखा नहीं। प्रॉब्लम ये थी जनाब, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा, कि हमें दिक्कत यहीं पर आ रही है कि आपके जी एक्स की डेफिनेशन ये नहीं है, ये तो आपकी बनाई हुई डेफिनेशन है, उसने किसी कारण से ये डेफिनेशन लिख कर दी होगी। आई रिपीट माय स्टेटमेंट, उसने किसी कारण से डेफिनेशन लिख कर दी होगी, और अगर उसने ये डेफिनेशन लिख कर दी है तो मुझे इसके अकॉर्डिंग उसकी डोमेन निकालनी पड़ेगी। तो ये फंक्शन क्या कहता है, ये रेंज और डोमेन अलग बातें हैं ना, तो पहले मैं डोमेन पर बात कर रहा हूँ। तो under root over one plus tan square x, ये आपका डिनोमिनेटर है, तो मैं जानता हूँ डिनोमिनेटर पहले तो जीरो नहीं होता है और अंडर रूट वाला पार्ट हमारा नेगेटिव नहीं होता है, आई होप आप जानते हो। तो दोनों का क्लब्ड वर्जन जो निकल कर आता है वही आता है कि ये जो लिखा हुआ है सर आपका क्या, one plus tan square x, ये हमेशा आपका क्या होना चाहिए, ग्रेटर देन जीरो, ना तो इक्वल टू जीरो चलेगा क्योंकि डिनोमिनेटर है और अंडर रूट के अंदर है तो एनीवे वो तो पॉजिटिव ही होना चाहिए और जीरो हो नहीं सकता। तो आप ये बात समझ पा रहे हो क्या, यानी ये कुछ ऐसा रहना चाहिए, ये कुछ ऐसा रहना चाहिए को लेकर आपका क्या कहना है। मेरा कहना है सर देखो आप ध्यान से, इसमें कोई नई बात तो है नहीं, ये सही है ना। आप देखो टेन एक्स कुछ भी हो नेगेटिव या पॉजिटिव, टेन स्क्वायर एक्स क्या होगा, एक non zero value, sorry non negative value मतलब, और उसमें जैसे ही आप वन ऐड कर दोगे तो डेफिनेटली सर ये वन से बड़ा ही होगा। आप समझ पा रहे हो क्या? तो ये तो मेरे लिए कोई समस्या नहीं है। जी हाँ मैं मान रहा हूँ ये कोई मेरे लिए समस्या नहीं है, पर आप ज़रा देखो ना इसकी डेफिनेशन में क्या लिखा हुआ था। इसकी डेफिनेशन में लिखा हुआ था one upon under root over one plus tan square x. और मेरे साथ समस्या है कि जब मुझसे कोई कह रहा है ये तो ट्रू है ना, इसमें कोई दिक्कत नहीं, ये एक्स की सारी रियल वैल्यूज़ के लिए वैलिड है, मुझे कोई समस्या नहीं है इस बात से, मैंने मान लिया। लेकिन मेरा कहना है सर टेन स्क्वायर एक्स जब लिखा है तो टेन एक्स को कोई इशू आता है क्या? मैंने सर जहाँ तक ग्राफ्स पढ़े हैं टेन एक्स में ना प्रॉब्लम आती है, टेन एक्स में प्रॉब्लम आती है कि एक्स की अगर मैं वैल्यूज़ क्या ले लूँ, एक्स की जैसे आपको याद होगा minus pi by two, pi by two, अगर ये सारी वैल्यूज़ लें तो वहाँ डिफाइंड नहीं होता है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं क्या? मतलब मुझे इंश्योर करना पड़ेगा सर कि सबसे पहली बात तो टेन एक्स की वो वैल्यूज़ जहाँ पे टेन एक्स आपका इन्फिनिटी होता है, एक्स की वो वैल्यूज़ मैं नहीं लूँगा। सॉर्टेड। तो सर ठीक है, ये वैल्यूज़ नहीं लेंगे तो क्या मैं पूछ रहा हूँ आपसे कि फिर क्या जी एक्स और एफ ऑफ एक्स सेम हो जाएंगे? मैं डोमेन इनकी कॉमन कर दूंगा। इसने क्या बोला सर? इसने बोला एफ ऑफ एक्स में एक्स की सारी रियल वैल्यूज़ ले सकते हैं, टेन एक्स में से मैं वो सारी वैल्यूज़ हटा दूंगा जहाँ पे वो इन्फिनिटी हो रहा है, तो, तो क्या फ़ायदा होगा सर? उससे निकल के क्या आएंगी चीज़ें? मेरा कहना है सर उससे बात फाइनली बॉयल डाउन ये होगी, प्लीज़ ध्यान से सुनिएगा, कि मुझे यहाँ पर ये रोकना पड़ेगा मुझे इन्फिनिटी बनने से उसे रोकना है, तो मैं क्या कहूँगा भाई, सीधी सीधी सी बात है सर, पहले तो वो वैल्यूज हटा देंगे। पर प्रॉब्लम ये आ रही है कि sir f of x cos x है और g of x mod of cos x है, तो मुझे रेंज भी कॉमन रखनी पड़ेगी। देखो अगर मैं इसकी रेंज बोलूँगा तो एफ ऑफ एक्स की रेंज क्या होगी सर, एफ ऑफ एक्स की रेंज होगी माइनस वन से वन तक, मान ली सर आपकी बात। लेकिन जी ऑफ एक्स की रेंज क्या होगी सर, जी ऑफ एक्स की रेंज होगी जीरो से वन तक, है ना। तो जी ऑफ एक्स की रेंज कहाँ से कहाँ तक जानी है सर, वो आपकी जानी है जीरो से वन तक। क्या आपको कुछ कारणों पर बात समझ आ रही है? तो तीन कंडीशंस हमें डालनी है। पहली कंडीशन, दोनों को मुझे जीरो से वन तक की रेंज में रखना है। पॉइंट समझ आ रहा है, क्योंकि कॉमन रेंज होगी, कॉमन डोमेन होगा और दोनों सेम वैल्यू जनरेट करें, ऐसा हमें सिचुएशन बनानी है। और टेन एक्स हमारा इन्फिनिटी नहीं होना चाहिए क्योंकि मुझे एक्स की वो वैल्यूज़ लेने में प्रॉब्लम है। तीनों कंडीशन समझ आ रही है क्या? तो तीनों एक एक करके अप्लाई करते हैं ना। हमारा टेन एक्स क्या नहीं होगा, इन्फिनिटी नहीं होगा, वहीं से शुरू करते हैं। देखो टेन एक्स इन्फिनिटी कब कब होता है, टेन एक्स के साथ प्रॉब्लम ये है सर कि टेन एक्स जो है आपका इन्फिनिटी कब कब बन रहा होता है। सर मेरा कहना है अगर मैं ग्राफ को याद करूँ तो pi by two minus pi by two three pi by two, तो टेन एक्स मतलब टेक्निकली पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल्स में इन्फिनिटी होता है। तो मैं टेन एक्स में एक्स की कौन सी वैल्यूज़ नहीं लूँगा, मैं पहले तो इसी बात पर आ चुका हूँ कि मैं एक्स की कोई भी वो वैल्यू नहीं लूँगा जो पाई बाई टू का कैसा मल्टीपल हो, एक ऑड मल्टीपल। तो पहले तो यहीं से एक वैल्यू डिस्कार्ड हो जा रही है कि इस तरीके की वैल्यूज़ नहीं लेनी है। और क्या, और मुझे अब कॉस एक्स को इस तरीके से एडजस्ट करना है कि एफ ऑफ एक्स तो कॉस एक्स था लेकिन g of x mod of cos x था। तो प्रॉब्लम ये आ रही है कि दोनों की रेंज सेम बनाने के लिए मैं उसे जीरो से वन रखूंगा। जीरो से वन रखने का क्या मतलब है सर, जीरो से वन रखने का मतलब है, सुनना ध्यान से, बहुत काम की बात है। जीरो से वन रखने का क्या मतलब है, जीरो से वन रखने का सीधा सीधा मतलब ये है कि मैं उसकी सारी पॉजिटिव वैल्यू लूंगा। सर जीरो क्यों नहीं बोल रहे हो आप, जीरो से वन बोल रहे हो तो जीरो भी तो लेना होगा, तो नॉन नेगेटिव अच्छा वर्ड होता ना। पर समझो ना आप बात को, इसने कुछ हिंट दी क्या आपको, ये क्या है सोच के देखो। चलो मैं बात कर लेता हूँ, मान लो जीरो से वन तक ही लेते हैं। तो मैं कॉस एक्स का ग्राफ थोड़ा सा आपको याद दिलाता हूँ जो आपको सारी चीज़ें रिकॉल करवा देगा और फिर आपको चीज़ें याद आ जानी चाहिए होपफुली। फिर मैं वापस आऊँगा कि ज़ीरो क्यों नहीं ले रहे थे, इस पर भी हम बात करेंगे। मुझे क्या चाहिए कॉस एक्स, मुझे चाहिए कॉस एक्स सर आपका हमेशा ज़ीरो से वन के बीच में, है ना। ज़ीरो क्यों नहीं चाहिए बात करेंगे, पर अगर मान लो अभी चाहिए तो क्यों चाहिए और नहीं चाहिए तो क्यों नहीं चाहिए, ये भी समझेंगे। देखो सर ये है माइनस पाई बाई टू, ये है पाई बाई टू, ये आपका क्या है थ्री पाई बाई टू और ये क्या है फाइव पाई बाई टू। क्या आपको कंक्लूजन याद आ रहा है? और इन्हीं कंक्लूजन्स पर हमने सारी बातें की थी। तो मैं डोमेन के लिए x को रिस्ट्रिक्ट करूंगा, मैं x को क्या बोलूंगा कि x जो आप हो, है ना, इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग जब मुझे cos x क्या चाहिए, सिर्फ पॉजिटिव, तो मैं x को कहूंगा कि x ऐसा ही रहे तो अच्छा, x ऐसा ही रहे तो अच्छा। कैसा सर, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू रह लो आप, या फिर क्या रह लो आप, थ्री पाई बाई टू से फाइव पाई बाई टू रह लो, ऐसा ही रहो तो बहुत अच्छा, वरना मेरे लिए तो इशू है, मेरे लिए तो प्रॉब्लम है। अच्छी बात है सर, ऐसा ही सोच लेते हैं। तो देखो ध्यान से, इसको लेकर क्या हमने पहले कहीं ना कहीं कभी ना कभी कोई डेफिनेशन डिस्कस की है? सर देखो आप थ्री पाई बाई टू और फाइव पाई बाई टू बहुत साफ साफ क्लियरिटी देंगे आपको। फोर के मल्टीपल से एक कम और फोर के मल्टीपल से एक ज़्यादा, पाई बाई टू का ये मल्टीपल है। देखो ना, फोर इन माइनस वन और फोर इन प्लस वन, है ना। तो अगर मैं लिखूँ अगर इस बात को, तो ये क्या लिखा है, फोर इन Minus one times pi by two से लेकर four n plus one times pi by two आपको लेना है। अच्छा, क्या सर मैं इन पे क्लोज ब्रैकेट लगाऊं तो चलेगा क्या? अगर मैं इन पे क्लोज्ड ब्रैकेट लगाऊं तो इक्वल टू जीरो भी हो जाएगा, इक्वल टू जीरो भी हो जाएगा। उसमें कोई समस्या? बहुत समस्या है सर, समस्याएं तो काफ़ी सारी, आप बस गौर से सुन नहीं रहे हो। समस्या ये है, समस्या ये है, समस्या ये है, पहली बात तो पाई बाई टू का ही ऑड मल्टीपल है। अब देखो ना, फोर एन माइनस वन और फोर एन प्लस वन भी तो ऑड मल्टीपल है। आप समझो फोर एन माइनस वन और फोर एन प्लस वन भी तो पाई बाई टू के ऑड मल्टीपल है। चलो ऐसे नहीं समझ आ रहा है तो ऐसे समझो। आप समझो टेन एक्स क्या होता है, मैं ये बात पर वापस आ रहा हूँ। टेन एक्स होता है सर आपका साइन एक्स से क्या अपॉन कॉस एक्स। अब समझो ना आप बात को, जहां जहां कॉस एक्स जीरो हो रहा होगा वहां वहां टेन एक्स जीरो हो रहा होगा, यही तो बात थी। तो बस यही तो मैं आपसे कहना चाह रहा हूँ कि मैं इस पर क्या नहीं लूंगा, मैं इस पर क्लोज्ड ब्रैकेट नहीं लूंगा। अगर मैं अभी से दिमाग लगाऊं तो, तो मैं कहूंगा कि इस पर क्या लेंगे हम, ओपन ब्रैकेट। और क्या लिख लेंगे सर, इस पर हम लगा लेंगे यूनियन, कहाँ से कहाँ तक, एन की वैल्यू सारे आपके इंटीजर्स। तो आपको ये डोमेन रखनी पड़ेगी अगर आप मेरी बात समझ पा रहे हो तो। ये डोमेन क्यों रखनी पड़ेगी सर, क्योंकि इसमें आप हमेशा cos x कैसा रख पा रहे हो, पॉजिटिव। ये x की वो सारी वैल्यूज हैं जिनके लिए cos x कैसा है आपका, cos x आपका चल रहा है पॉजिटिव। क्या ये पॉइंट आपको समझ आया? सर मुझे ना ये वैल्यूज अच्छी नहीं लग रही हैं, ऑप्शन में कुछ और लिखा हुआ रहा तो, तो ट्राई कर लेते हैं ऑप्शन में क्या लिखा हो सकता है। याद है आपको, हम अंदर मल्टीप्लाई अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, और अगर अंदर मल्टीप्लाई किया तो क्या पाई बाई टू अंदर पहुंचा है, तो four n pi by two तो कितना ये हो जाएगा two n pi minus pi by two, और इधर क्या आ जाएगा सर, इधर आपका आ जाएगा four n pi by two यानी two n pi plus pi by two. साफ जाहिर सी बात है ये चीज़ें इस तरीके से आपकी चल रही होंगी। क्या कोई परेशानी? हमने क्या नहीं लिया, हमने पाई बाई टू का कोई भी और मल्टीपल नहीं लिया। क्यों? क्योंकि वहाँ पे कॉस एक्स जीरो होता है। कॉस एक्स जीरो होगा तो टेन एक्स आपका इन्फिनिटी को अप्रोच करेगा और वो लेना हम अफोर्ड नहीं कर सकते। बहुत कॉम्प्लिकेटेड तो नहीं था क्वेश्चन। क्वेश्चन था कि आपको दोनों फंक्शंस आइडेंटिकल रखने थे। तो पहली कंडीशन तो क्या कि दोनों की डोमेन सेम हो। इसकी डोमेन बोलता है कि मैं सारी रियल वैल्यू ले सकता हूँ, ये भी ले सकता हूँ, लेकिन इसकी डोमेन ये नहीं डिसाइड करेगा, इसकी डोमेन ये डिसाइड करेगा। और इसने बोला कि टेन एक्स को इन्फिनिटी मत बनाना। सुन रहे हैं आप लोग? दूसरा तरीका, इनकी रेंज सेम होनी चाहिए। अब सर फंक्शन ही ये कॉस एक्स है, फंक्शन मॉड कॉस एक्स है, तो रेंज सेम बनाने का तरीका क्या है? रेंज सेम बनाने का तरीका है कि इस पर भी मैं मॉड लगाऊं या फिर मैं दोनों की वैल्यूज नॉन नेगेटिव ले आऊं। और दोनों की वैल्यूज नॉन नेगेटिव लाने के लिए मैंने फिर फंक्शन के ग्राफ को स्टडी किया कि कब ये नॉन नेगेटिव होता है, तो ये इस इन जोन से नेगेटिव हो रहा था, नॉन नेगेटिव। फिर मेरे को ध्यान आया कि सर कॉस एक्स के जीरो होने से बहुत प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि टेन एक्स वहीं वहीं इन्फिनिटी हो जा रहा है। तो टेक्निकली ये वही बात है कि कहाँ कहाँ टेन एक्स आपका इन्फिनिटी हो रहा है, वहीं वहीं जहाँ जहाँ कॉस एक्स आपका जीरो हो रहा है। तो बस उस वैल्यू को हमने इंक्लूड करने के बजाय ओपन ब्रैकेट में रखा। तो मैंने कौन सी वैल्यूज़ ली? मैंने ऑफकोर्स कॉस एक्स की पॉजिटिव वैल्यूज़ ली, मैंने कॉस एक्स की नॉन नेगेटिव वैल्यूज़ नहीं ली, मैंने कॉस एक्स की पॉजिटिव वैल्यूज़ ली और वो मुझे यहाँ मिलती हैं। तो आपका आंसर होगा कि एक्स की इन सारी वैल्यूज़ के लिए, X की इन सारी वैल्यूज़ के लिए आपके दोनों फंक्शंस क्या होंगे, आइडेंटिकल। मतलब फिर आप जो वैल्यूज़ मैं लेने को कह रहा हूँ वो आप चाहे यहाँ रखें या रहा, यहाँ आपके दोनों फंक्शंस सेम वैल्यू जनरेट करेंगे। क्या ये बहुत मुश्किल, बहुत टफ क्वेश्चन था क्या? इसमें कोई भी ऐसी बात जो आपको नहीं समझ आई हो? मेरा मानना है एक आसान सा, सिंपल सा, सॉर्टेड सा लेक्चर है जिसमें हमने trigonometric functions की अंडरस्टैंडिंग बिल्ड करना शुरू की और क्वेश्चंस करेंगे और क्लैरिटी से करेंगे और बारीकियां सीखेंगे और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। हम 100% free of cost quality online education देते हैं किंडरगार्टन से ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक। आप हमारे नोट्स, पीडीएफ्स और ई बुक्स के लिए टीम से कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक गेट नोट्स पर क्लिक करना होगा। With that let's call it a day here. ख्याल रखिए अपना। Thank you so much for watching this video.